Hi everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, सफ़ेद बालों के लिए आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत बढ़िया सी रेमेडी। सिर्फ कुछ ही मिनटों में आप देखेंगे कि आपके सफ़ेद बाल काले हो चुके हैं। आज की रेमेडी काफ़ी ज़्यादा इजी है, कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं चाहिए और बहुत बढ़िया सा ये हेयर पैक बनके तैयार होता है। You will definitely love it. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा इस वीडियो को, और चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। सो, दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर हमारे सफ़ेद बाल होते क्यों हैं, क्यों हमें प्री मैच्योर हेयर ग्रेइंग की प्रॉब्लम हो जाती है? वो इसलिए होती है क्योंकि हमारे बाल मेलेनिन प्रोड्यूस करना बंद कर देते हैं। पिगमेंट प्रोड्यूस करने वाला एक कंपोनेंट होता है हमारे बालों में जिसको हम कहते हैं मेलानोसाइट सेल्स। ये सेल्स जब कम होने लगते हैं, ये मेलेनिन प्रोड्यूस करना बंद कर देते हैं, तो हमारे बाल सफ़ेद होने लगते हैं, हमें Grey hair की प्रॉब्लम हो जाती है। प्रीमेच्योर भी होते हैं, एज के साथ भी होते हैं, और इन्हें बहुत हद तक ठीक किया जा सकता है। यानी प्री मैच्योर Grey hair को बहुत हद तक ठीक किया जा सकता है अच्छे खान पान से, अच्छी होम रेमेडीज से, बिना कुछ केमिकल यूज़ किए। सो, आज ऐसी ही एक रेमेडी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसमें मैंने कोई मेहंदी का यूज़ नहीं किया है, कोई केमिकल का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ दो से तीन इंग्रेडिएंट हैं और आपके बाल देखेंगे आप पहले की तरह काले हो जाएंगे। अब मैंने ले ली है एक लोहे की कढ़ाई। लोहे का कोई भी वेसल आप ले सकते हैं। Iron pot, iron vessel is must for grey hair remedy, तो लोहे का बर्तन ही लीजिएगा। ये दो मेन इंग्रेडिएंट हैं जो हम आज यूज़ करने वाले हैं। देखिए, आप समझ पा रहे होंगे ये क्या है। पहले बोल में मैंने लिया है करी लीव्स। मेरे पास ड्राई करी लीव्स थी, यानी कि करी पत्ता। आपके पास फ्रेश हैं तो आप वो यूज़ करें। एक बोल लिया है मैंने करी लीव्स। सेकंड जो हम यूज़ करने वाले हैं वो है एक बोल के बराबर सूखे हुए आंवला, यानी कि ड्राइड गूसबेरीज। आप फ्रेश गूसबेरीज भी ले सकते हैं, फ्रेश आंवला भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों की क्वांटिटी सेम है। अब लोहे का बर्तन आपने गैस का फ्लेम ऑन कर देना है और इसको बहुत अच्छे से हीट करना है जब तक ये अच्छा सा गर्म हो, नहीं हो जाता है। उसके बाद आपको इसमें आंवला के ये सूखे हुए आंवला डालने हैं। हमें यहाँ पे इन्हें ड्राई रोस्ट करना है। साथ ही इसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच के बराबर कलौंजी, यानी कि ब्लैक सीड्स। ये ऑप्शनल है दोस्तों, बट इसे डालने से आपका हेयर पैक और भी ज़्यादा इफेक्टिव बनेगा। तो आप चाहें तो डालें, आप चाहें तो स्किप कर दें। एक चम्मच डालने में कुछ नहीं जा रहा है। एक चम्मच कलौंजी और आंवला को अच्छे से ड्राई रोस्ट करिए और इसे हमें बिल्कुल ब्लैक टेक्सचर का करना है। मीडियम फ्लेम पे, बिल्कुल हाई फ्लेम करके जलाना नहीं है और लगातार आपको चलाते रहना है, स्टर करते रहना है, वरना ये जल जाएगा और बिल्कुल कोयले जैसा बन जाएगा, वो हमें नहीं चाहिए। हमें अच्छे से रोस्ट करना है इसे ब्लैक होने तक। आंवला दोस्तों one of the best gifts है हमें नेचर के थ्रू, जो हमारे Grey hair के लिए बहुत बढ़िया काम करता है। आंवला में होता है विटामिन सी, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर रहता है। ये ना सिर्फ आपके सफ़ेद बाल होने से प्रिवेंट करता है, यानी उन्हें डीले करता है, बल्कि आपके हेयर को वापस से ब्लैक करने में मदद करता है। सबसे बढ़िया नेचुरल इंग्रेडिएंट है Grey hair के लिए।
अब जब आपने देखा कि आंवला अच्छे से रोस्ट हो गए हैं तो हम यहाँ पे ऐड कर देंगे करी लीव्स। मैंने पहले भी आपको बताया कि अगर आपके पास फ्रेश पत्तियाँ हैं तो उन्हें क्लीन करके उनका यूज़ करें। अगर आपके पास मेरी तरह ड्राई लीव्स हैं तो आप उनका यूज़ करें, कोई दिक्कत नहीं है। करी लीव्स की प्रॉपर्टीज़ इंटैक्ट हैं तो हमें उसके बेनिफिट्स मिल जाएंगे। अब दोस्तों करी लीव्स हम क्यों यूज़ कर रहे हैं? करी लीव्स में होता है विटामिन बी। ये एक तरह का हेयर टॉनिक है आपके सफ़ेद बालों के लिए, प्रीमैच्योर ग्रेइंग के लिए। Grey hair के लिए तो बहुत अच्छा होता ही है, साथ ही साथ डैंड्रफ को प्रिवेंट करता है, हेयर फॉल को क्योर करता है। तो ये इंग्रेडिएंट भी मस्ट है हमारे बालों के लिए, हमारे हेयर डीआईवाई के लिए। अब इसमें मैं थोड़ी सी स्पेस बना रही हूँ क्योंकि हमें ऐड करनी है कुछ कलर वाली चीज़। मैं तो यहाँ पे ऐड कर रही हूँ चाय की पत्ती जो मैं अपने घर में नॉर्मली यूज़ करती हूँ। आप उसकी जगह पे कॉफ़ी ऐड कर सकते हैं, कत्था ऐड कर सकते हैं, बीट रूट का पाउडर ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चाय पत्ती सबसे ईजिली अवेलेबल होता है सबके घरों में, तो मैंने इसलिए ऐड कर दिया। आप कुछ भी, जो भी चीज़ें मैंने बताई हैं इनमें से कुछ भी ऐड कर सकते हैं। ये बेसिकली हम इसलिए ऐड कर रहे हैं दोस्तों कि थोड़ा सा कलर इस पैक को मिल जाए, तो आपको एक कलर वाला एजेंट डालना ही है। दो से दो चम्मच से ज़्यादा मत डालिएगा, बस दो चम्मच काफ़ी है। अब यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो गई हैं, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा फ्लेम उठ रहा है। मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। करी लीव्स को आपको रोस्ट करेंगे तो भी यही कलर रहेगा, तो बस थोड़ा सा रोस्ट करना है और गैस का फ्लेम बंद कर देना है। अब इसके बाद हम ऐड करेंगे पानी। कढ़ाई अभी गर्म है, वेसल गर्म है, तो आपको फ्लेम उठता हुआ दिखाई दे रहा है, बट मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया। आपको दो ग्लास या फिर तीन ग्लास के बराबर पानी डालना है, जितने में ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से डूब जाएं। देखिए इस तरह से, और थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी और रहे। इन्हें अच्छे से हमें सोक करना है इस पानी में, तो दो से तीन ग्लास जितना भी आपको यूज़ लगे उतना आप डाल लें। और उसके बाद इसे हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसे ढक कर रख देंगे ओवरनाइट के लिए। ओवरनाइट रखना बहुत ज़रूरी है ताकि आयरन पॉट के भी हमें बेनिफिट्स मिलें। आयरन का अगर आप इंग्रेडिएंट्स आयरन के खाते हैं या फिर अपने बालों में यूज़ करते हैं तो ये आपके Grey hair के लिए बहुत बढ़िया होता है। आयरन रिच फूड अगर आप खाते हैं तो भी आपके सफ़ेद बाल क्योर होते हैं। आयरन के पॉट में अगर आप रेमेडी बनाते हैं Grey hair के लिए तो भी ये आपके सफ़ेद बालों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो आयरन की गुडनेस मिलने के लिए हम इसे ओवरनाइट सोक होने देंगे, यानी कम से कम आठ से दस घंटे, और मॉर्निंग में चेक करेंगे कि क्या है इसका रिज़ल्ट। मॉर्निंग में जब आप देखेंगे तो बिल्कुल ब्लैक सा ये आपको मिलेगा। देखिए सारी चीज़ें अच्छे से सोक हो गई हैं और अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ। और ये बिल्कुल ब्लैक सा आपको सारे सीड्स भी ब्लैक मिलेंगे, बिल्कुल पानी भी इसका ब्लैक मिलेगा। ये देखिए, देखिए अब हमें क्या करना है, इन्हें छान कर और अच्छा पेस्ट बना लेना है। तो चलिए अपने मिक्सर जार में इन्हें ट्रांसफ़र कर देते हैं।
जार में आपको आंवला, कलौंजी और करी लीव्स के साथ साथ थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देना है। पहले मैं पानी यहाँ पे छान छान ले रही हूँ ताकि पानी अलग हो जाए और बाकी चीज़ें अलग हो जाएँ। अब ये वाटर दोस्तों, इसको आपको फेंकना नहीं है, ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आप चाहें तो इससे अपना हेयर रिंस कर सकते हैं हफ्ते में दो से तीन बार। शैम्पू करने के बाद आखिरी पानी आप ये वाला यूज़ कर सकते हैं, या फिर स्प्रे बॉटल में भर के इसे आप स्प्रे कर सकते हैं जिस दिन आपका हेयर पैक लगाने का मन नहीं हो। बहुत यूज़फुल है ये वाटर, तो इसे फेंकिएगा नहीं। बहुत ज़्यादा इसमें गुड़ हैं आंवले के, कलौंजी के, तो इसे भी रख लीजिएगा। यहाँ मैं थोड़ा सा पानी यूज़ करके इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बना लूँगी। और ये देखिए हमारा पेस्ट बनके तैयार है। सारा पानी आपको यूज़ नहीं करना, नहीं तो पेस्ट बिल्कुल वाटरी बन जाएगा। बस दो तीन चम्मच डाल के एक स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार करना है। बिलीव मी दोस्तों, अब तक का सबसे फेवरेट पैक मेरा ये बनके तैयार हुआ है। इतना स्मूथ इसका टेक्सचर है, इसकी कंसिस्टेंसी इतनी बढ़िया है, इसका रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा है। और सबसे बड़ी बात, इसमें कोई मेहंदी यूज़ नहीं की है, कोई भृंगराज यूज़ नहीं किया है, कोई त्रिफला यूज़ नहीं किया है, कुछ ऐसा यूज़ नहीं किया है जो आपको मार्केट जाके लेना पड़े, अलग से ख़रीदना पड़े। सिर्फ और सिर्फ आंवला, कलौंजी और करी लीव्स जो बहुत ईजिली मिल जाते हैं। तो इसे आपको ज़रूर से ज़रूर बनाना है। जितने भी लोग सफ़ेद बालों से परेशान हैं, ट्रस्ट करते हैं मेरी रेमेडीज़ में, उन्हें आपको इन्हें उन लोगों को ज़रूर से ज़रूर बनाना है। इसे लगाइए अच्छे से ब्रश की हेल्प से, लगाकर आपको छोड़ देना है। एक घंटे छोड़ दीजिए, आधे घंटे में भी अपना रिजल्ट दिखा देता है, बट मेरी माने तो एक से डेढ़ घंटे इसे छोड़ दें। उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश करें, ऑयलिंग करें ताकि बालों में कलर लॉक हो जाए और नेक्स्ट डे ही आपको किसी माइल्ड शैम्पू से शैम्पू करना है। आप देखेंगे आपके ग्रे हेयर रिवर्स होने लगे हैं, कवर होने लगे हैं, प्री मैच्योर ग्रेइंग की प्रॉब्लम तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और सिर्फ डीआईवाई करने से काम नहीं चलेगा, देखने से काम नहीं चलेगा, पहले बनाइए फिर लगाइए और साथ ही साथ आयरन रिच फूड लेना शुरू करिए, आंवला खाना शुरू करिए किसी भी फॉर्म में, तो आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट्स मिलेंगे। अपनी डाइट को हेल्दी रखिए, यू विल सी कि ग्रे हेयर की प्रॉब्लम आपकी सॉल्व होने लगी है। सो, उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, क्योंकि आप जानते ही हैं कि मेरे चैनल पे चल रहा है गिव अवे कॉन्टेस्ट। आप बन सकते हैं इसके विनर अगर आप मेरी वीडियोस को मैक्सिमम शेयर करते हैं तो। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इतनी अच्छी अच्छी रेमेडीज़ लेके आती हूँ, उनका फ़ायदा उठाइए। सिर्फ बैठ के वीडियो नहीं देखिए, बनाइए, लगाइए और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करिए। आप मुझे कनेक्ट कर सकते हैं सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे, अपने फोटोग्राफ्स एंड फीडबैक्स मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट और बढ़िया सी वीडियो के साथ। अगर कोई वीडियो रिक्वेस्ट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए take care and bye bye.